हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। मैं snshukla आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का ये इंपॉर्टेंट वीडियो हमारे ba second year के स्टूडेंट्स के लिए होने वाला है। जी हाँ, जो भी हमारे स्टूडेंट ba second year में हैं उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें इंक्लूड किया गया है। ये एक लॉन्ग आंसर का वीडियो है दोस्तों। इसमें आप देख सकते हैं शेक्सपियर साहब के बारे में इसमें ये क्वेश्चन रहेगा, उनकी रचनाओं के बारे में, उनके वर्क्स को, इन, उनकी रचनाओं को कितने पीरियड्स में डिवाइड किया गया है, यही महत्वपूर्ण बातें इस वीडियो में आपको मिलेगी। तो जल्दी जल्दी दोस्तों इस वीडियो को आप देख लीजिए, अंत तक जरूर देखिएगा। उनकी रचनाओं को कितने पार्ट में डिवाइड किया गया है, सारी बातें इसमें बताई गई हैं। क्वेश्चन आप के पेपर में आ सकता है कि शेक्सपियर साहब की रचनाओं के बारे में बताइए, उनकी रचनाओं को किस पीरियड में डिवाइड किया गया है ये बताइए। तो आइए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले आप जो भी स्टूडेंट चैनल पर नए हैं वो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें, ताकि जो भी वीडियो अपलोड किया जाए उसकी नोटिफिकेशन सीधे आपको मिलती रहे। और वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें दोस्तों। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि कौन सा इंपॉर्टेंट वीडियो है, कौन सी इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपको इस वीडियो से प्राप्त हो सकती हैं, जो जानकारी आपको इससे मिल सकती है। तो देखिए इसमें यहाँ पर बताया गया है, सबसे पहले देखिए ऊपर लिखा हुआ है शेक्सपियर साहब के बारे में दिया गया है कि शेक्सपियर्स वर्क, यानी शेक्सपियर साहब के वर्क के बारे में बताया गया है कि उनके कौन सी रचनाएं हैं, उनके कौन-कौन से कार्य हैं, उसी के बारे में चर्चा की जाएगी। आंसर में देखिए कि Shakespeare literary career extended over some twenty years, I from fifteen eighty eight और सिक्सटीन ट्वेल्व। जी हाँ, शेक्सपियर साहब के लिटरेरी करियर को यानी साहित्यिक करियर को उनके एक्सटेंडेड ओवर सम ट्वेंटी ईयर्स, यानी उनका साहित्यिक करियर जो है वो एक्सटेंड होता रहा यानी बढ़ता रहा ओवर सम ट्वेंटी ईयर्स, यानी लगभग बीस सालों से ज़्यादा तक, यानी उनका जो साहित्यिक करियर है, साहित्यिक कार्य है, यानी उनको उनकी रचनाओं का समय जो है वो लगभग बीस वर्षों तक या उससे ज़्यादा भी चलता रहा, यानी बीस सालों तक उन्होंने बहुत ही महत्वपूर्ण रचनाएं लिखी हैं। शेक्सपियर साहब के बारे में आप लोग जानते ही हैं, बहुत ही महान आपके साहित्यकार हैं अंग्रेजी के। उन्होंने प्लेज, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेज, बहुत ही फेमस प्लेज उन्होंने लिखा है, सॉनेट्स भी लिखी हैं। तो ये पीरियड यानी बीस सालों तक चलता रहा है पीरियड। इस पीरियड को कब से कब तक माना जा सकता है, यानी पंद्रह सौ अट्ठासी से सोलह सौ बारह तक, यानी लगभग बीस साल तक उनकी रचनाओं का जो समय था वो बढ़ता रहा। This long period is divided into following four periods by critics, यानी इस लंबे समय को डिवाइड किया गया है, बांटा गया है फॉलोइंग फोर पीरियड्स, यानी नीचे लिखे गए चार पीरियड में, चार एज में, चार समय में उसको बांटा गया है बाय क्रिटिक्स, यानी आलोचकों द्वारा। तो कौन-कौन से वो चार पीरियड हैं, आइए आगे देखते हैं।
देखिए यहाँ पर दोस्तों हिज फर्स्ट पीरियड यानी उनके पहले समय को आप कैसे देख सकते हैं, कब से कब तक का माना जाता है, 1528 से 1593। जी हाँ, उनका फर्स्ट पीरियड जो रचना का फर्स्ट पीरियड है, प्लेज राइटिंग का फर्स्ट पीरियड है, उसको आप 1588 से 1593 यानी 1588 से 1993 ईस्वी तक मानते हैं। This period is marked by exuberant fancy, vividity, cleverness and delight in beauty. यानी इस समय को आप किस प्रकार से चिन्हित कर सकते हैं, यानी बहुत ही ज़्यादा कल्पना, जीवंतता, स्पष्टता और डिलाइट इन ब्यूटी यानी सौंदर्य में प्रसन्नता। तो ये सारे गुण जो हैं इस पीरियड में उनकी रचनाओं में देखने में मिले हैं। He wrote following works in this period, यानी इस पीरियड में, इस समय में उन्होंने निम्न रचनाएं की हैं। कौन-कौन सी रचनाएं, देखिए यहाँ पर टाइटस एंड्रोनिकस, ये पहली रचना। सेकंड है the first part of Henry six, यानी हेनरी सिक्स का पहला पार्ट उन्होंने लिखा था इस समय में। The second and third part of Henry six, यानी दूसरा और तीसरा पार्ट भी हेनरी सिक्स का उन्होंने लिखा। रिचर्ड थर्ड भी इसी समय में लिखा गया। लव्स लेबर्स लास्ट भी इसी समय में लिखा गया। द कॉमेडी ऑफ एरर्स, ये सिक्स छठवीं रचना है उनकी, इसी समय की ही यानी पहले एज की है। टू जेंटलमैन ऑफ वेरोना, यानी टू जेंटलमैन ऑफ वेरोना ये रचना जो है ये भी इसी समय में लिखी गई। और मिड समर नाइट्स ड्रीम, जी हाँ मिड समर नाइट्स ड्रीम बहुत ही फेमस रचना है दोस्तों, ये, ये भी इसी समय में लिखी गई है। और रोमियो और जूलियट, जी हाँ रोमियो और जूलियट के नाम से सारे लोग परिचित हैं, फिल्में भी इस पर बन चुकी हैं, तो ये रचना भी इसी समय में लिखी गई। यानी पहले काल में यानी फर्स्ट पीरियड में 1588 से 1593 तक ये आपकी विभिन्न रचनाएं जो हैं शेक्सपियर साहब ने लिखी है। अब सेकंड पीरियड के बारे में दोस्तों देखते हैं कि सेकंड पीरियड में उन्होंने कौन कौन सी रचनाएं लिखी हुई हैं। तो सेकंड पीरियड में देखिए 1594 से 1600 तक यानी 1594 से 1600 ईस्वी तक का समय जो है वो सेकंड पीरियड के नाम से जानते हैं। इसको दोस्तों आप याद कर लीजिएगा, यानी उनके पीरियड का जो समय सीमा है उसको आप ज़रूर याद रखेंगे। तो देखिए इसमें क्या हुआ कि the second period lasted from 1595 1601, यानी जो सेकंड पीरियड उनका है उसको आप कब से कब तक का मानते हैं, यानी 1595 से 1601 ईस्वी तक ये समाप्त हो गया था। तो now Shakespeare imagination began to lay hold of real life. जी हाँ, शेक्सपियर की जो कल्पना थी वो अब क्या हो, हो गई थी, यानी रियल लाइफ पर, यानी वास्तविक जीवन पर अपनी पकड़ बनाना उन्होंने शुरू कर दिया था। He acquired a knowledge of the world, यानी संसार के बारे में उन्होंने ज्ञान प्राप्त किया। And the man and women living in it, यानी जो आदमी और औरतें संसार में रहती हैं उनके बारे में भी उन्होंने जानकारी प्राप्त की। तो Shakespeare साहब ने इस पीरियड में क्या किया, संसार और संसार में रहने वाले आदमी और औरतों के बारे में जानकारी प्राप्त की। During this period he wrote, इस समय में उन्होंने लिखा, इस पीरियड के दरमियान उन्होंने क्या लिखा, कौन-कौन सी रचनाएं, महत्वपूर्ण रचनाएं लिखी हैं, तो देखते हैं कि कौन-कौन सी महत्वपूर्ण रचनाएं इस पीरियड में Shakespeare साहब ने लिखी हैं। पहली रचना है रिचर्ड थर्ड। जी हाँ, ये हिस्टोरिकल प्ले है उनका, रिचर्ड थर्ड, किंग जॉन, ये सारे हिस्टोरिकल प्लेज हैं। The first and second part of Henry fourth and Henry fifth, यानी हेनरी फोर्थ और हेनरी फिफ्थ का फर्स्ट और सेकंड पार्ट भी उन्होंने इसी समय में लिखा है सेकंड पीरियड में। द मर्चेंट ऑफ वेनिस, जी हाँ, बहुत ही फेमस रचना द मर्चेंट ऑफ वेनिस जो है ये भी इसी समय में लिखी गई है। The taming of the shrew, यानी ये रचना भी इसी में लिखी गई है। और छठवीं है the merry wives of Windsor, यानी ये रचना भी इसी समय में लिखी गई है। फिर है मच आडो अबाउट नथिंग, यानी सातवां number much ado about nothing. As you like it, जी हाँ, बहुत ही फेमस रचना एज you like it जो है ये भी इसी काल में लिखी गई है, यानी सेकंड पीरियड में उन्होंने लिखा है। ट्वेल्थ नाइट, जी हाँ, ट्वेल्थ नाइट भी इसी समय में लिखी गई। अब आइए देखते हैं दोस्तों थर्ड पीरियड उनका कब से कब तक का है कि द थर्ड पीरियड 1601 से 1608 तक, यानी 1601 से 1608 ईस्वी तक तीसरा पीरियड माना जाता है। This period shows a complete change in the mood and atmosphere, यानी ये समय जो था, ये पीरियड जो था वो क्या दिखाता है, पूर्णतया परिवर्तन दिखाता है किस चीज़ में, मूड एंड एटमॉस्फेयर, यानी मनोदशा और वातावरण में पूर्णतया चेंज या परिवर्तन दिखाई दिखता है इस समय में। ड्यूरिंग दिस टाइम, यानी इस समय के दरमियान, Shakespeare's power of dramatic genius, यानी उनकी जो नाटकीय प्रतिभा थी Shakespeare साहब की, एंड इंटेलेक्चुअल पावर और बौद्धिक शक्ति जो थी, are at their apex of perfection, यानी पूर्णता के शिखर पर थी। यानी इस समय में उनकी जो बौद्धिक प्रतिभा थी, ड्रामेटिक जीनियस यानी नाटकीय प्रतिभा या बौद्धिक शक्ति जो थी वो क्या थी, इस समय में बहुत ही पूर्णता के शिखर पर दिखाई पड़ती थी। This is time when he wrote this masterpiece like, जी हाँ, ये वही समय था कि जब उन्होंने अपनी उत्कृष्ट कृतियाँ, कृतियाँ यानी मास्टरपीसेस उन्होंने इस समय में लिखा। कौन से मास्टरपीसेस, तो देखिए कौन सी उनकी महत्वपूर्ण रचनाएँ थीं इस समय की। तो यहाँ से देखिए पहली रचना इस समय की है यानी थर्ड पीरियड की, जूलियस सीजर। जी हाँ, बहुत ही फेमस नाटक है ये जूलियस सीजर। उसके बाद Hamlet, Othello, King Lear, Macbeth, यानी ये सारी रचनाएँ जो हैं वो क्या है, ट्रेजेडी में है। ये सारी रचनाएँ कौन सी हैं, ट्रेजेडी, यानी जो फोर्थ उनकी फेमस ट्रेजेडी थी वो कब लिखी गई? थर्ड पीरियड में, यानी वो चारों फोर्थ जो फेमस उनकी फोर फेमस ट्रेजेडी हैं वो कौन-कौन सी हैं? हेमलेट, ओथेलो, किंग लियर और मैकबेथ। यानी जूलियस सीजर भी ट्रेजेडी है ही है, लेकिन जो चार उनकी प्रसिद्ध सबसे दुखांत नाटक पूछे जाते हैं वो चारों यही आपके हैं, हेमलेट, ओथेलो, किंग लियर और मैकबेथ। छठवां नंबर है एंटोनी, एंटोनी एंड क्लियोपेट्रा, फिर सातवां है कोरियोलेनस, फिर Timon and Athens, All's Well That Ends Well, यानी ये भी बहुत ही फेमस रचना है, मेजर फॉर मेजर और ट्रैवलर्स एंड क्रेसिडा। यानी इतनी इलेवन जो प्लेस के इलेवन प्लेस के नाम दिए गए हैं, ये सारी रचनाएं थर्ड पीरियड में ही लिखी गई हैं। फोर्थ पीरियड देखते हैं दोस्तों कि फोर्थ पीरियड कब से कब तक का है, इसमें कौन-कौन सी महत्वपूर्ण रचनाएं लिखी गई हैं। फोर्थ पीरियड है 1608 से 1612 तक, यानी 1608 ईस्वी से 1612 ईस्वी तक के समय को किस पीरियड के नाम से जानते हैं? फोर्थ पीरियड के नाम से जानते हैं। This is Shakespeare's last period of creative genius, यानी उनकी जो प्रतिभा, रचनात्मक प्रतिभा थी, उस प्रतिभा का ये शेक्सपियर साहब का ये अंतिम पीरियड था, यानी लास्ट पीरियड था। This period is known as Shakespeare's romantic period, यानी शेक्सपियर साहब ये समय जो था वो शेक्सपियर साहब के रोमांटिक पीरियड के रूप में जाना जाता है। During this period he wrote roman romances like, यानी इस पीरियड के दरमियान, इस समय के दरमियान उन्होंने क्या लिखा था, वो रोमांसेज उन्होंने लिखा, कौन-कौन से देखते हैं। The Tempest, Cymbeline, the Winter's Tale और पेरिक्लीज। यहाँ जो उनके फोर ग्रेट रोमांस हैं, ये चारों रोमांस यहाँ पर आपको लिखे गए हैं, यानी रोमांटिक नाटक जो उनके हैं ये चारों यहाँ पर फेमस हैं। इन्हीं चारों के बारे में बताना होता है, यानी जब भी ऐसा क्वेश्चन आए कि शेक्सपियर साहब के फोर ग्रेट रोमांस जो हैं उनको, उनका नाम लिखिए या उनके नाम बताइए, तो आप इन्हीं चारों का नाम लिखेंगे, the Tempest, Cymbeline, the Winter's Tale और पेरिक्लीज। और अगर उनकी फोर ग्रेट ट्रेजेडी के बारे में आता है तो पहले ही बताया गया आपको कौन-कौन से लिखेंगे, हेमलेट, ओथेलो, किंग लियर और मैकबेथ। आगे देखते हैं दोस्तों, यानी ये शेक्सपियर साहब के पीरियड की जो है उनके रचनाओं का जो कार्यकाल था उसको मतलब डिवाइड किया गया, उनके समय को डिवाइड किया गया। यहाँ पर चार्ट के माध्यम से भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर दिया गया है कि क्लासिफिकेशन ऑफ शेक्सपियर प्लेज, यानी शेक्सपियर के प्लेज का कैसे वर्गीकरण किया जाएगा, यानी उनके प्लेज का, उनके नाटकों का वर्गीकरण जो है आप इस माध्यम से भी देख सकते हैं। नीचे दिया गया है कि Shakespeare plays can be grouped in the approximate order of their composition as given in the following diagram. जी हाँ, शेक्सपियर साहब के जो प्लेज हैं उनको एक समूहित किया जा सकता है, ग्रुप उनका बनाया जा सकता है इन द अप्रॉक्सीमेट ऑर्डर, यानी ऑफ दियर कंपोजिशन, यानी उनकी रचनाओं के आधार पर एक विविध या एक निश्चित क्रम में उसको आप क्या कर सकते हैं, समूहित कर सकते हैं as given in the diagram की जैसा डायग्राम में आरेख में जैसा दिया गया है। अब यहाँ पर डायग्राम बनाया गया है, उनके समय सीमा उसकी बताई गई है और उस समय में उनकी रचनाओं को आप कैसे वर्गीकृत करेंगे, यानी तीन प्रकार की रचनाएं जो उनकी हैं, कॉमेडी और कॉमेडीज, हिस्ट्रीज और ट्रेजिडीज, इनको आप ऐसे डिवाइड करेंगे। तो देखते हैं कि पीरियड यहाँ पर दिया गया है, पहले पीरियड की समय सीमा दी गई है और उसके बाद रचनाओं। तो 1500 यहाँ पर 1584 से 1592 तक का समय दिया गया है, यानी पंद्रह सौ चौरासी से पंद्रह सौ बानवे तक के समय को कौन-कौन सी रचनाएं, कौन-कौन सी कॉमेडी लिखी गई। Comedies of Errors, Taming of the Shrew, Two Gentleman of Verona, यानी ये सारी कॉमेडीज जो हैं इस पीरियड में लिखी गई हैं। और इधर क्या लिखी गई हैं कि second, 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 third part of Henry sixth, Richard third और किंग जॉन, यानी ये सारी रचनाएं हिस्टोरिकल नॉवेल हैं, ये हिस्टोरिकल सॉरी हिस्टोरिकल प्लेज हैं। तो ये रचनाएं इसी समय में लिखी गई। और ट्रेजिडी में कौन-कौन सी लिखी गई, टाइटस एंड्रोनिकस, यानी ये रचना भी इसी समय में लिखी गई है। आगे देखते हैं 1592 से 1594 यानी पंद्रह सौ बानवे से पंद्रह सौ चौरानवे के बीच में कौन-कौन सी रचनाएं लिखी गई। लव्स लेबर्स लास्ट, यानी ये लव्स लेबर्स लास्ट उनकी कॉमेडी लिखी गई। और Venus and Adonis, Rape of Florence, यानी ये रचनाएं जो हैं हिस्टोरिकल नॉवेल वो प्ले जो हैं वो लिखे गए। और इस समय में उन्होंने कोई भी ट्रेजिडी नहीं लिखी गई लिखी है। और अब उसके आगे देखते हैं कि 1594 से 1599 तक यानी पंद्रह सौ चौरानवे से पंद्रह सौ निन्यानवे ईस्वी के बीच में उन्होंने कौन-कौन सी रचनाएं लिखी हैं। तो कॉमेडी में क्या लिखा, मिड समर नाइट ड्रीम्स, यानी मिड समर नाइट ड्रीम उन्होंने लिखा, मर्चेंट ऑफ वेनिस लिखा, और आगे भी हैं, अभी नीचे देखते हैं आप। और हिस्ट्री में क्या क्या लिखा कि रिचर्ड, रिचर्ड सेकंड लिखा, हेनरी फोर्थ और हेनरी फोर्थ यानी फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट ये लिखा। और ट्रेजिडी में क्या लिखा, रोमियो और जूलियट लिखा। अब आगे देखते हैं कि इसी समय में और कौन-कौन सी रचनाएं Shakespeare साहब ने की हैं, महत्वपूर्ण रचनाएं, उसको भी देखते चलते हैं। इसी समय में, जी हाँ, इसी समय में कौन-कौन सी रचनाएं और कौन सी कॉमेडी लिखी, Merry Wives of Windsor, Much Ado About Nothing, As You Like It, यानी ये सारी रचनाएं उसी समय के दरमियान हुई। और हिस्ट्री में उन्होंने हेनरी फोर फिफ्थ भी इसी समय में लिखा। अब देखते हैं कि 1599 से 1608 यानी पंद्रह सौ निन्यानवे से सोलह सौ आठ ईस्वी के बीच में क्या-क्या उन्होंने लिखा। ट्वेल्थ नाइट लिखा, ट्रायोलस एंड क्रेसिडा लिखा, मेजर फॉर मेजर लिखा, All's Well That Ends Well, यानी ये भी रचना उन्होंने लिखी, ये कॉमेडीज हैं। हिस्ट्री में उन्होंने इस समय कुछ नहीं लिखा। और ट्रेजिडी में क्या-क्या लिखा, Julius Caesar, Hamlet, Othello, टाइम ऑफ एथेंस, जी हाँ टाइम, यहाँ टाइमन होना चाहिए, टाइमन ऑफ एथेंस भी इसी समय में लिखा। और यहाँ all's well that ends well इधर बताया गया, King Lear, Macbeth, Antony and Cleopatra, Coriolanus, यानी ये सारी रचनाएं इसी समय में लिखी गई। अब 1608 से 1613 ईस्वी के बीच में उन्होंने क्या क्या लिखा, इधर कॉमेडी में आपके लिखा Pericles, Prince of Tyre, Cymbeline, the Winter's Tale, the Tempest, यानी इस कॉमेडी को आप रोमांस के नाम से भी जान सकते हैं। हेनरी सिक्स, हेनरी सेवन्थ जो है हिस्ट्री जो है, हिस्टोरिकल प्ले जो है इसी समय में लिखा। और इधर ट्रेजेडी में कुछ नहीं लिखा। तो ये रच जो समय सीमा थी इसको इस तरह से भी डिवाइड किया जा सकता है। इस चार्ट में आपने देख लिया कि कौन-कौन से पीरियड में उनकी रचनाओं को डिवाइड किया गया। तो ये Shakespeare साहब की रचनाओं के बारे में दोस्तों हो गया। यानी इतनी रचनाएं, इतनी प्लेज जो हैं, यानी फाइनली आप जानते हैं कि Shakespeare साहब ने 37 प्लेज लिखे हैं। जी हाँ, जो भी हमारे स्टूडेंट या जो भी मित्र इस बात से अभी तक अनजान थे वो जान लीजिए कि 37 प्लेज उन्होंने लिखा है। और उनके प्लेज को, उनके नाटकों को आप 3-4 ग्रुप में डिवाइड कर सकते हैं, कॉमेडी, ट्रेजेडी, हिस्टोरिकल प्लेज और रोमांस। रोमांस यानी इन चार पार्ट में आप उनको डिवाइड कर सकते हैं, चार प्रकार में आप उसको बांट सकते हैं। तो ये दोस्तों हो गया Shakespeare साहब की रचना के बारे में। आपके अगर क्वेश्चन पेपर में उनकी रचनाएं आती हैं, चाहे शॉर्ट आंसर में, चाहे लॉन्ग आंसर में, चाहे वेरी शॉर्ट आंसर में, तो जिस तरह से जो पूछेगा आप इसका जवाब इस वीडियो के, वीडियो को देखने के बाद आसानी से दे सकते हैं। तो आज के वीडियो में दोस्तों इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद।